हाय वीवो स्वागत है आप सभी का Naveen यूट्यूब चैनल में। माई सेल्फ नवीन। आज मैं आपको कराने जा रही हूँ flander's इंटरेक्शंस एनालिसिस। ये जो फ्लैंडर की इंटरेक्शन एनालिसिस है, ये होती क्या है, क्या इसके बारे में flander's ने बताया है और किस किस इसका इन्वॉल्वमेंट होता है, क्या क्या प्रोसेस है इसका, सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये जो आपका इंटरेक्शन एनालिसिस है फ्लैंडर का, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है फ्लैंडर इंटरेक्शन एनालिसिस से। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस भी आता है तो आप इजीली इस क्वेश्चंस को कर सकते हो, अगर ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक आप देखते हो, बिकॉज आपको समझ में ये वीडियो और ये क्वेश्चंस जो आ जाएगा, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि बीएड से रिलेटेड जो भी मैं, मैं वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको, आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ flander's के बारे में कि इस ये जो इंटरेक्शन एनालिसिस है flander's का, इसमें है क्या। तो क्लास में दो तरह की इन्वॉल्वमेंट होती है, टीचर होती है क्लास में और स्टूडेंट्स होते हैं। टीचर पढ़ाते हैं और स्टूडेंट्स उनको सुनते हैं। तो जो भी टीचर की एक्टिविटीज़ होगी, जो भी टीचर प्रतिक्रिया करेंगी, जो टीचर क्वेश्चंस पूछेंगे स्टूडेंट से, या फिर कुछ भी लगा लीजिए, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं वो ऑब्जर्व की जाएगी एक टीचर की, और जो भी ऑब्जर्व की जाएगी वो प्रत्येक तीन सेकंड में जब टीचर अपनी जो एक्टिविटीज़ है वो चेंज करता रहेगा, तीन सेकंड में एक टीचर की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको ऑब्जर्व किया जाएगा, उनको चेक लिस्ट किया जाएगा और उनको मार्क किया जाएगा प्रत्येक तीन सेकंड में। ये हम आगे डिस्कस करेंगे। जो मैंने पहले वीडियो में आपको एक टेबल बताई थी जिसमें टीचर्स की इन्वॉल्वमेंट थी, स्टूडेंट्स की थी और एक लास्ट में था साइलेंस एंड कन्फ्यूज़न वाली स्थिति, तो वो बहुत मायने रखती है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो देख लीजिए, क्योंकि उसी पर बेस्ड है सारा सब कुछ जो फ्लैंडर एनालिसिस है उसी पर बेस्ड है, वही आपको समझ में आ गई तो मान लीजिए आपको फ्लैंडर की ये जो एनालिसिस है ये आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन देखते हैं इसका क्या है। एम flander's ने 1959 में अंतःक्रिया विश्लेषण, जो flander's इंटरेक्शन एनालिसिस है, कि वर्ग पद्धति का विकास किया था। इस पद्धति में शाब्दिक व्यवहार के 10 वर्ग शामिल हैं जो मैंने आपको बताए थे। टीचर की डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, स्टूडेंट की इन्वॉल्वमेंट एंड लास्ट में 10 पॉइंट्स था आपका साइलेंस एंड कंफ्यूजन वाले, ये वही 10 पॉइंट्स हैं आपके, ठीक है, जिनको तीन मुख्य वर्गों में बांटा गया है। ये देखिए वही बात यहाँ पर आ गई। अगर आपको पॉइंट्स पता है, अगर आपको ये पता है कि कौन-कौन सी टेबल किस तरह से बनती है, वो कैसे लिखी जाती है, तो आप इजीली क्वेश्चंस को कर सकते हो, ठीक है। तो ये वही आ गई शिक्षक वार्ता, विद्यार्थी वार्ता और मौन या भ्रांति, जो साइलेंस या कंफ्यूजन वाली स्थिति थी।
उसके बाद है अंतक्रिया विश्लेषण पद्धति का प्रयोग। कक्षा के बाहर व्यवहार का अध्ययन करने के लिए कक्षा के अंदर की घटनाओं तथा अंदर चलने वाली क्रिया प्रतिक्रिया का निष्पक्ष और व्यवस्थित ढंग से निरीक्षण किया जाता है। मतलब क्लास के पीछे एक ऑब्जर्वर बैठता है निष्कर्ष करने के लिए कि जो टीचर पढ़ा रहा है क्लास में कौन कौन सी तो वो एक्टिविटीज़ कर रहा है और ये जो टेन वर्ग हैं, जो टेन पॉइंट्स हैं, उनमें कौन कौन से जो मेथड्स है, जो विधि है, उनका यूज़ कर रहा है, उनको एक ऑब्जर्वर चेक लिस्ट करता है, ठीक है? और इस तकनीकी का प्रयोग हम प्रयोग करके हम अध्यापक कक्ष के व्यवहार में वांछित सुधार कर सकते हैं, क्योंकि एक टीचर को पता है कि मेरी जितनी भी एक्टिविटीज़ चल रही हैं क्लास में उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है, बिल्कुल निरीक्षण हो रहा है मेरी एक्टिविटीज़ का, तो वो कुछ भी ऐसी बातें नहीं बोलेगा, किसी में मतभेद नहीं करेगा, किसी में पार्शलिटी नहीं करेगा स्टूडेंट्स को लेकर, क्योंकि उसको पता है। जैसे ये पता होता है कि हम कैमरे के नज़र में हैं, हम कुछ भी ऐसी अलग कोई एक्टिविटी ऐसी नहीं करते जो हमें पकड़े जाने की जिसमें डर रहता हो। तो टीचर भी ऐसे ही लगा लीजिए एक कैमरा होता है तो कैमरा नहीं, यहाँ पर एक निरीक्षण करता होगा जो ऑब्जर्व कर रहा होगा टीचर की एक्टिविटीज़ को। तो जितने भी थोड़े से अगर अलग तरह के या फिर नेगेटिव उसके बिहेवियर हैं, उसमें भी हम सुधार कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके कौन-कौन से उद्देश्य हैं वो देखते हैं। निष्पक्ष ढंग से अध्यापक के पढ़ाए जाने का पढ़ाए जाने वाले व्यवहार का निरीक्षण किया जाता है। ये हम पहले कर चुके हैं डिस्कस, क्योंकि एनालिसिस करना है, इंट्रैक्शन एनालिसिस, इंट्रैक्शन मतलब टीचर का और स्टूडेंट्स का क्या इंट्रैक्शन चल रहा है क्लास में अंदर, इंटर मतलब क्लास के अंदर क्या क्या इंट्रैक्शंस हो रहा है दोनों के बीच में, ठीक है, दोनों का क्या रोल हो रहा है, क्या उनकी प्रतिक्रियाएँ हो रही हैं, उनको ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। सेकंड है अध्यापक के व्यवहार में सुधार करने के लिए योजनाएँ बनाएँ बनाना ताकि अध्यापक अध्ययन की परिस्थितियों में अनुकूल बने रहें। नेक्स्ट अध्यापन जो टीचर है पढ़ाते हुए प्रोग्रामों के दोषों की पहचान कर निश्चित करना और उसके उपचारात्मक उपयोग करना। मतलब एक जो टीचर पढ़ा रहा है, अगर कोई नेगेटिव एक्टिविटी उसकी चल रही नेगेटिव एक्टिविटी, तो उनको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं और टीचर को बता सकते हैं कि आपने इस टाइम पर ये किया था जो कि गलत है। तो टीचर भी, टीचर को समझ में आ जाएगा कि हाँ ये मैंने गलत किया है, तो वो उसको सुधारने की कोशिश करेगा, ठीक है। अब हम देखेंगे इसके अजम्पशंस क्या-क्या हैं, ठीक है। फर्स्ट है कक्षा के अंदर शाब्दिक वातावरण बना रहता है और इसका अर्थ यह है कि कक्षा में जब पढ़ाई चल रही होती है तब या तो अध्यापक बोलता है या फिर विद्यार्थी बोलते हैं। यहाँ पर वर्बल और नॉन वर्बल दोनों तरह की एक्टिविटीज़ होंगी। वर्बल होंगी जब एक टीचर बोलकर बताएगा किसी भी स्टूडेंट्स को या फिर सभी को बताएगा क्वेश्चंस या फिर पढ़ाएगा, या फिर स्टूडेंट्स ही क्वेश्चंस कर सकते हैं टीचर से। अशाब्दिक में ऐसे ऐसी एक्टिविटीज़ होती है, अगर कोई स्टूडेंट्स बिल्कुल शरारती है और इन्वायरमेंट को ख़राब कर रहा है या फिर बोल रहा है, दूसरों को डिस्टर्ब कर रहा है तो टीचर पढ़ाते पढ़ाते उसको ऐसे ऐसे बिहेव उसका करेगा कि उसको चुप करा देगा वहीं पर। जैसे आपने देखा भी होगा कि कोई टीचर पढ़ा रहा है, कोई कोई बच्चा है पढ़ाते हुए बीच में बातें कर रहा है तो टीचर चुप हो जाएगा और उसको देखता रहेगा और टीच जो स्टूडेंट्स है उसको समझ आ जाएगा कि हाँ टीचर मुझे कुछ कहना चाह रहा है और यही कहना चाह रहे है कि तुम चुप हो जाओ, दूसरों को डिस्टर्ब कर रहे हो। तो ये तो ये होते हैं आपकी अशाब्दिक व्यवहार, ठीक है। उसके बाद सेकंड कक्षा के अंदर शिक्षक और छात्रों के शाब्दिक व्यवहार का निरीक्षण भी किया जाता है। यहाँ पर स्टूडेंट्स और टीचर दोनों को, दोनों का ऑब्जर्व किया जाता है, क्या पढ़ाया गया है टीचर के द्वारा और स्टूडेंट्स क्या बोल रहे हैं, क्या उसका आंसर दे रहे हैं, ठीक है। थर्ड है कक्षा में अध्यापक का होना, सॉरी, कक्षा में अध्यापक के होने वाले व्यवहार तक एक सीमा तक छात्रों के व्यवहार को प्रभावित करता है। जो अध्यापक होता है, अध्यापक का जो बिहेवियर होता है वो स्टूडेंट्स को बहुत हद तक प्रभावित करता है, क्योंकि अगर कोई टीचर है बच्चों से फ्रेंडली बिहेव करता है तो बच्चे बोलेंगे कि ये बहुत अच्छा टीचर है, क्योंकि उसका जो बिहेवियर है वो बच्चों को प्रभावित कर रहा है। अगर कोई टीचर थोड़ा सा स्टिक है, बहुत जो कड़े नियम कानून है उनको पालन, उनका पालन करता है, या फिर टीचर जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको उनकी पिटाई करता है, या फिर उनको थोड़ा सा हार्डली रूप में लेके जाता है स्टूडेंट्स को, तो स्टूडेंट्स बहुत डरते हैं उससे। तो जो भी एक टीचर का बिहेव होता है स्टूडेंट्स उनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, ठीक है। उसके बाद है निरीक्षण के द्वारा अध्यापक के व्यवहार में परिवर्तन लाया जा सकता है, क्योंकि टीचर को पता है कि मेरा ऑब्जर्व हो रहा है, मेरा जो, मेरी जो एक्टिविटीज़ हैं, अगर मैंने स्टूडेंट्स को कुछ भी ऐसा वैसा बोल दिया तो मैं, मेरा जो बिहेव है, मेरा जो बिहेवियर है वो ऑब्जर्व किया जा रहा है ऑब्जर्वर के द्वारा, क्योंकि पीछे ही सब कुछ नोट डाउन हो रहा है एज ए कैमरे। जो कैमरा होता है उसमें भी सब कुछ रिकॉर्ड होता है और जो पीछे ऑब्जर्वर बैठा हुआ है वो भी सब रिकॉर्ड कर रहा है। तो नेगेटिविटी जो भी होंगी और जो पॉजिटिविटी जो भी होंगी सब कुछ रिकॉर्ड होगा एक टीचर का। तो बहुत कंट्रोल की स्थिति होती है एक टीचर के लिए, क्योंकि क्लास में कुछ भी उसको नेगेटिव नहीं करना होता, ठीक है। और अगर कोई स्टूडेंट्स ऐसा है कि आपने जो टीचर है, टीचर ने स्टूडेंट से क्वेश्चंस पूछा है और स्टूडेंट्स ने आंसर दे दिया है, तो टीचर का एक कर्तव्य बनता है कि स्टूडेंट्स ने आंसर गलत दिया हो या फिर ठीक दिया, उसको मोटिवेट करते रहे। ये नहीं कि आपने तो आंसर गलत दे दिया, नहीं आप तो कुछ कर नहीं सकते, आपके बस की बात नहीं है, कुछ भी इस तरह के जो कमेंट्स है वो स्टूडेंट्स को नहीं करने हैं, बल्कि मोटिवेट करना है। आपको ऐसे प्रतिक्रिया देनी है स्टूडेंट्स को कि वो आगे आकर जवाब दे। ये बहुत बड़ी बात होती है क्लास में कि कोई स्टूडेंट्स आंसर देता है टीचर के क्वेश्चंस का, नहीं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को आंसर, आंसर ही नहीं देते, भले ही उनको आता हो या ना आता हो। तो एक टीचर को इन्वायरमेंट ऐसा क्रिएट करना है कि सभी स्टूडेंट्स आंसर दे, सभी स्टूडेंट्स बोले, ना कि एक बर्डन फील करे टीचर्स के क्लास में प्रेजेंट होने का, ठीक है।
उसके बाद जो है हमारी flander's की एनालिसिस वर्ग में विभाजित किया गया है, इसको कैटेगरी में डिवाइड किया गया है और ये कैटेगरी वही है जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में एक डायग्राम के थ्रू बताई थी। I hope आपको समझ आ गई होंगी, वो कैटेगरी आपको याद भी होगी होंगी, क्योंकि उन्हीं कैटेगरी के ऊपर आपका, आपकी जो आगे के क्वेश्चंस होंगे सभी उसी पर बेस्ड है। अगर आपको वो याद होगी तो ये लगा लीजिए आधा क्वेश्चंस आपको याद हो गया, ठीक है। तो हम इसको डिस्कस करते हैं। फर्स्ट हमने देखा था, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ कि वो है क्या, ये रही, ये टेबल हमने देखी थी, यही टेबल अब हमने डिस्कस करनी है। यही टेबल को आपने अब डिटेल में बताना है, क्योंकि और ये जो टेबल है ना, ये टेबल आप आगे पीछे नहीं कर सकते। ये नहीं है कि जो डायरेक्ट है इसमें इनडायरेक्ट में आप घुसा दो इसके पॉइंट्स को, या फिर स्टूडेंट्स के टीचर वाले में डाल दो, या फिर इनको आगे पीछे कर दो, ऐसा नहीं करना। आपको जो पॉइंट जहाँ है आपको वहीं करना है और ये टेबल एग्ज़ाम में आपको ज़रूर बना कर आनी है, ठीक है। बहुत हेल्पफुल होगी और आपके मार्क्स भी इंक्रीज़ होंगे इस टेबल की वजह से, ठीक है। ये टेबल ज़रूर बना कर आना आप एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा था टीचर का इन्वॉल्वमेंट क्या है, है ना, जो टीचर की जो प्रतिक्रिया है वो क्या है। तो एक टीचर का दो तरह का रोल है, अप्रत्यक्ष प्रभाव होता है और प्रत्यक्ष, जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होता है। तो हम पहले करेंगे इनडायरेक्ट। इनडायरेक्ट कौन कौन से व्यवहार होते हैं एक टीचर के क्लास में। उसमें था आपका फर्स्ट, छात्रों की भावनाओं को स्वीकार करता है। कैसे करता है? अध्यापक यह समझने का प्रयत्न करता है कि छात्र कैसे महसूस करते हैं, छात्र प्रसन्न है या उदास, मतलब हैप्पी है या फिर सैडनेस है उनके फेस पर, क्या उनके मन में चल रहा है। एक टीचर ये समझने की कोशिश करता है, बच्चों की भावनाओं का मन ही मन में अनुमान लगाता है। वो कैसे होता है, देखिए एक टीचर जब क्लास में एंट्री करता है तो पहले तो सब बच्चे बात कर रहे होते हैं आपस में, क्योंकि आ, क्लास में आने से पहले, टीचर के क्लास में आने से पहले सब शोर शराबा ऐसा कुछ हो रहा होता है, लेकिन टीचर के एंट्री के बाद सब चुप हो जाते हैं और टीचर को पढ़ाने से पहले ये एनालिसिस करना होता है कि बच्चों का माइंड कैसा है, किस हिसाब का है, बच्चे खुश हैं या फिर दूसरी किसी एक्टिविटीज़ में लगे हुए हैं, तो उनकी जो भावनाएँ हैं उनको उनको समझने की कोशिश करता है कि मैं किस तरह से कौन से मेथड का यूज़ करूँ, ठीक है। उसके बाद है प्रश्न करना या फिर प्रोत्साहित करना। एक टीचर का ये रोल होता है कि जो जो टीचर होता है क्लास में जाने के बाद बच्चों को मोटिवेट करे पढ़ने के प्रति। जो भी टीचर पढ़ाने जा रहा है या फिर अगर बच्चे बोर हो रहे हैं, थोड़ी सी सैडनेस है उनके फेस पर, तो सबसे पहले किसी टॉपिक को कराने से पहले एक टीचर का कर्तव्य बनता है कि बच्चों को मोटिवेट करे, है ना। अगर बच्चे मोटिवेट होंगे तो उनका पढ़ाई में भी मन लगेगा और बहुत सारी जो पढ़ाने की कोशिश टीचर कर रहा है, जो टॉपिक क्लियर कराने की कोशिश कर रहा है, वो भी क्लियर हो जाएगा बच्चों को, ठीक है। अध्यापक की प्रवृत्ति हौसला देने वाली होती है। भिन्न भिन्न परिस्थितियों में छात्रों के जवाब की प्रशंसा करना, जैसे good, very good, nice, fine, ऐसे वर्ड बोलकर बच्चों को मोटिवेट करते हैं। अगर टीचर इन वर्ड्स का यूज़ नहीं करते, अगर स्टूडेंट्स ने आंसर दे दिया और टीचर ने ये वर्ड यूज़ नहीं किए तो बच्चे डिमोटिवेट हो जाते हैं या फिर ये सोचते हैं कि मैंने तो इतना अच्छा आंसर दिया था, मैंने इतनी मेहनत की है इस क्वेश्चंस पर और टीचर ने कुछ भी फीडबैक नहीं दिया। तो फीडबैक देना ज़रूरी होता है और टीचर के मोटिवेशन के तौर पर यही वर्ड्स काम करते हैं। गुड, वेरी गुड, नाइस वगैरह, ठीक है। उसके बाद छात्रों के विचारों को स्वीकार करना। अगर आप ये समझ रहे हो ना कि इनको कैसे आती है, तो टेबल आपने बनाई होगी, मैंने pdf file आपको दी थी, उस टेबल को सामने रख लीजिए, फिर आपको क्लियर हो जाएगा, है ना। तो थर्ड पॉइंट है छात्रों के विचारों को स्वीकार करना। छात्रों द्वारा सुझाए गए विचारों को अध्यापक स्वीकार करता है और बच्चों के सुझावों को आगे भी स्पष्ट करता है। इस तरह की स्थिति तब बनती है जब कक्षा में कोई चर्चा हो रही हो, कोई टॉपिक डिस्कस हो रहा हो। अगर टॉपिक टीचर ने कुछ डिस्कस करने के लिए बोला है, कुछ भी टॉपिक, तो स्टूडेंट्स क्या है अपने व्यूज़ देते हैं और जितने भी व्यूज़ आते हैं एक टीचर को सबके व्यूज़ को एक्सेप्ट करना चाहिए। हमने ब्रेनस्टॉर्मिंग में पढ़ा था कि जितने भी क्वेश्चंस आएँगे टीचर को एक्सेप्ट करना है, किसी को ये नहीं बोलना कि नहीं आपने आंसर गलत दिया। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके क्वेश्चंस के आंसर को एक्सेप्ट करना टीचर का कर्तव्य है। ओके, तो फोर्थ पॉइंट है छात्रों से प्रश्न पूछना। अध्यापक बच्चों के पूर्व ज्ञान को जांचने के लिए छात्रों से प्रश्न पूछता है और छात्रों के उत्तर देने की अपेक्षा करता है। जो भी प्रीवियस नॉलेज है बच्चों को टॉपिक को लेकर, कोई टीचर टॉपिक करा रहा है क्लास में, तो पहले तो टीचर ये जांचेगा कि जो मैं टॉपिक कराने जा रहा हूँ उसके रिगार्डिंग बच्चों को, उससे रिलेटेड बच्चों को कुछ नॉलेज है या नहीं, क्योंकि ये जांचना बहुत ज़रूरी है। अगर बच्चों को कुछ भी नॉलेज नहीं है उस टॉपिक से रिलेटेड तो हम ज़ीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं। अगर बच्चों को उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ नॉलेज है तो हम बच्चों ने, जो बच्चों ने बताया है तो उसको बताएगा एक टीचर क्लास में कि हाँ इन्होंने ये बताया बिल्कुल ठीक है, इससे बच्चे क्या है मोटिवेट भी होंगे और आगे जो टॉपिक होगा उसके बारे में स्टडी भी करके आएँगे और उनकी नॉलेज भी इंक्रीज होगी, ठीक है। उसके बाद हमारा आएगा डायरेक्ट व्यवहार। जो इन जो डायरेक्ट इंटरेक्शंस होती है, इन्फ्लुएंस होती है, वो क्लास में टीचर की क्या है वो आएगा सेकंड में। पहले, पहले हमारा था अप्रत्यक्ष, सेकंड हमारा आएगा प्रत्यक्ष। टेबल अपनी निकाल के रखना, ठीक है। तो फिफ्थ पॉइंट पर आएगा आपका भाषण देना। अध्यापक पढ़ाते हुए बच्चों को भाषण विधि का प्रयोग करता है और छात्र उसको सुनते हैं। यह वास्तविक बातों जो क्लास में होती है, जो वास्तविक होते हैं, जो टॉपिक होते हैं, जो एग्जाम्पल्स होते हैं बच्चों के रियल लाइफ से रिलेटेड, जो वास्तविक होते हैं, उनको बताता है और जानकारी देता है। हाँ, ये बीच में कट गया।
या विषय वस्तु के संबंध में अपने मत देता है, ठीक है? जो भी टीचर पढ़ा रहा है बच्चों को, उसके बारे में एक लेक्चर मेथड से बच्चों को पढ़ाता है। हमने लेक्चर मेथड भी पढ़ा था लास्ट वीडियो में। अगर कोई टॉपिक ऐसा है जैसे सोशल साइंस का है या फिर हिस्ट्री वगैरह का है तो हमें जो अपना टॉपिक जब स्टार्ट करना होता है तो लेक्चर मेथड का ही हम यूज़ करते हैं, क्योंकि हमें उसको वर्बली बताना होता है, प्रत्यक्ष रूप से बच्चों को बताना होता है, ठीक है? तो वो भाषण देना आएगा आपका प्रत्यक्ष व्यवहार में और ये आएगा आपका फिफ्थ नंबर पे। कोई भी पॉइंट आपको आगे पीछे नहीं करना है, कहीं आप ये बोल दो कि जो भाषण देना फिफ्थ नंबर पे, आप इसको सिक्स नंबर पे डाल के आ जाओ, ये आपको नहीं करना है। इसलिए मैंने बोला था कि आप याद करके आना इस टेबल को, ये वाली जो टेबल है, ठीक है। सिक्स्थ है निर्देश देना, इंस्ट्रक्शंस देना। पढ़ाते हुए अध्यापक छात्रों को निर्देशित करता है और छात्र उनकी बातों का भी पालन करते हैं। जैसे अध्यापक छात्रों को पुस्तक खोलने के लिए कहता है, पाठ पढ़ने के लिए कहता है, कविता पढ़ने के लिए कहता है, तो जो इंस्ट्रक्शंस टीचर के द्वारा दी जाती हैं स्टूडेंट्स उसको फॉलो करते हैं और जो भी टीचर क्लास में बताता है वो भी उस उनकी बात को स्टूडेंट्स मानते हैं, ठीक है। तो सिक्स नंबर पर आ जाएगा आपका निर्देश देना। सेवन्थ पे आएगा आपका अधिकारियों की आलोचना करना या उनके पक्ष में बोलना। जब कोई विद्यार्थी कक्षा में शरारत करता है या किसी दूसरे बच्चों को दूसरे बच्चे से झगड़ता है तो अध्यापक बच्चों बच्चों को डांटता है और कभी-कभी दंड भी देता है। या ऐसा भी होता है कि टीचर स्टूडेंट्स को अगर डांटता है या फिर क्लास में उनको चुप होने के लिए बोलता है तो वो ऐसे बिहेव करता है कि स्टूडेंट्स को दुख फील ना हो या फिर स्टूडेंट्स सैड ना हो या फिर वो ये ना समझ ले कि मेरी तो क्लास में बेइज्जती कर दी, ठीक है। तो एक टीचर को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए, अगर किसी बच्चे को डांट रहे हैं या दंड दे रहे हैं तो इस हिसाब से देना चाहिए कि बच्चे को थोड़ा सा गिल्टी फील ना हो, ठीक है। बस उनको अपने किए पर किए का ये पता लगे कि हाँ मैंने क्या किया है, उनको बस फील हो जाए कि हाँ ये जो मैंने किया क्लास में अदर बच्चे तो पढ़ रहे हैं लेकिन मैं बच्चों को डिस्टर्ब कर रहा हूँ, उनको ये बस फील कराना होता है, हमें डर पैदा नहीं करना होता किसी बच्चे के मन में, ठीक है। उसके बाद आएगा हमारा स्टूडेंट टॉक, जो छात्र वार्ता होंगे, ये हमारा आएगा सेकंड पे और ये पॉइंट आएगा हमारा एट्थ पे, अगर टेबल आपको याद है तो। एट्थ पे आएगा अध्यापकों के प्रश्नों का छात्र उत्तर देते हैं। छात्र अध्यापक के दिए गए निर्देशों के अनुसार जवाब देते हैं। छात्रों को ठीक उत्तर ही बोलना होता है जितना अध्यापक ने निर्देश दिए हों। इसका अर्थ होता है यहाँ केवल छात्र प्रश्नों के उत्तर देते हैं। यह कैसे होगा? जो भी टीचर ने टॉपिक करा दिया और ये बोल दिया कि मैं कल इससे रिगार्डिंग क्वेश्चंस करूँगा, या फिर एट ए प्रेजेंट टीचर ने कोई टॉपिक कराया उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस पूछ लिए टीचर ने, तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आंसर देंगे और जितना क्वेश्चंस का आंसर बनता है स्टूडेंट्स सिर्फ क्वेश्चंस का आंसर देंगे, कोई भी अदर एक्टिविटीज़ इसमें नहीं होगी, ठीक है।
उसके बाद आएगा हमारा नाइन्थ पॉइंट जो कि स्टूडेंट टॉक में है। छात्र स्वयं बोलते हैं। विद्यार्थी अपने विषय संबंधी ज्ञान को बढ़ाने के लिए शिक्षक से शिक्षक से प्रश्न पूछते हैं या फिर विषय को अधिक स्पष्ट कराने के लिए बोलते हैं। टीचर ने कोई टॉपिक करा दिया और ये बोल दिया कि आप एक बार नज़र मार लो जो टॉपिक मैंने कराया है, अगर कोई भी कन्फ्यूज़न है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। टाइम दे दिया एक टीचर ने स्टूडेंट्स को तो जो भी कन्फ्यूज़न पैदा होगा बच्चों के मन में, जो भी डाउट पैदा होगा वो बच्चे बच्चे टीचर से पूछेंगे कि हमें ये यहाँ पर क्लियर नहीं है, इस क्वेश्चन में हमें डाउट है, ये हमें बता दीजिए। तो ये आपका पॉइंट आएगा नाइन्थ पे, ठीक है। लास्ट वाली जो सिचुएशन आएगी थर्ड नंबर पर और इसका जो आपकी कैटेगरी बनेगी वो है टेन। मौन या विभ्रांति वाली स्थिति इसमें पैदा होगी। यहाँ पर टीचर और स्टूडेंट्स दोनों की इन्वॉल्वमेंट होगी। मैंने लास्ट में बताया था कि यहाँ पर सिर्फ स्टूडेंट्स क्या नहीं, यहाँ पर टीचर भी इन्वॉल्वमेंट है। वो कैसे है, अगर टीचर कुछ पढ़ा रहा है बच्चों को, अगर उसको कुछ भी कन्फ्यूज़न हो गया है तो स्टूडेंट जो टीचर है वो बीच में रुक सकता है, मौन हो गया। या फिर कन्फ्यूज़न ऐसा हो गया कि किसी स्टूडेंट्स ने कोई आंसर, कुछ क्वेश्चंस पूछ लिया और टीचर को नहीं आता वो आंसर, तो टीचर ये बोल देता है कि इसका आंसर अभी तो मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं पता करके आपको कल बता दूंगा। तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न की भी स्थिति पैदा होगी। या फिर ये हो सकता है कि एक टीचर है क्लास में पढ़ा रहा है और बहुत सारे बच्चे शोर कर रहे हैं, बीच में डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो टीचर एक टाइम के लिए चुप हो जाता है ताकि बच्चों का ध्यान आकर्षित कर सके और जो बच्चे शरारत कर रहे हैं, बीच में बोल रहे हैं, उनको ये पता लगे कि हाँ हमारी वजह से डिस्टर्ब हो रही है पूरी क्लास, इसलिए भी एक जो स्टूडेंट्स, एक जो टीचर है वो मौन हो जाता है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर स्टूडेंट्स भी इसी तरह से हैं, अगर स्टूडेंट्स को कोई क्वेश्चंस नहीं समझ में आता तो आपस में बातें करने लगने लगते हैं, कंफ्यूजन की स्थिति जो है वो पैदा हो जाती है। या फिर टीचर कुछ क्वेश्चंस पूछता है स्टूडेंट्स से, स्टूडेंट्स से, तो स्टूडेंट्स को अगर आंसर नहीं आता तब भी वो चुप हो जाते हैं। तो दोनों का इन्वॉल्वमेंट होगा लास्ट वाली कंडीशन में, ठीक है। अब यहाँ तक तो हो गए आपके जो भी हमारे कैटेगरीज थी उनको हमने डिफाइन तो कर दिया। अब कब बात ये आती है कि जो कैटेगरीज बनाई गई हैं, जो टीचर को ऑब्जर्व कर रहा होता है, जो पीछे क्लास में बैठकर एक निरीक्षक करता बैठा होता है, वो उसका क्या रोल होता है, उसने क्या-क्या इसको ऑब्जर्व किया है, वो एक टेबल के माध्यम से समझेंगे। वो टेबल भी आपको एग्जाम में बनाकर आनी है, ठीक है। ये आपको डिफाइन भी करना है, ये सब आपको एग्जाम में लिख कर आना है। जो टेबल मैंने पहले बताई थी उसको भी लिखना है, उसको डिफाइन करना है और अब ये देखना है कि टीचर की एक्टिविटी को कैसे उस, उन्होंने समझा है, ठीक है।